आने वाला साल 2024 सिंगह रास वालों के लिए बहुत ही मजबूत रहने वाला है आर्थिक इस्तित बहुत ही मजबूत रहेगी केरियर में बहुत बड़ा सफलता मिलने वाला है और आपके जीवन के जो संकट हैं वो खतम होने वाले हैं क्योंकि मित्रो साल 2024 सिंगह रास वालों बेक्तियों के लिए बहुत कोछ भयंकर लाग लेकर आ रहा है आप चाहते हैं कि साल 2024 में आपका केरियर आपको बड़ा लाब दे तो मित्रो एक बार सच्चे दिल से कमेंट सेक्षन में जै बजरंग बली आउस लिखेगा वीडियो को पूरा देखेगा तभी आपको साल 2024 में भयंकर लाब होने वाला है क्योंकि मित्रो आज हम इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि साल 2024 में आपको किन छेत्रों में साउधानी बरतनी है और किन छेत्रों में आप लोगों को लाब मिलने वाला है इसलिए वीडियो को संपूर देखेगा वीडियो को काट पीट कर नह अपने जीवन में संगस बहुत करते हैं मेहनत बहुत करते हैं लेकिन सफलता नहीं मिलती है इन्हें क्योंकि मित्रों आप मेहनत करने के पावजूद कभी कभी सफलता नहीं पाते हैं नौकरी की तलास करते रहते हैं लेकिन नौकरी आसानी से आपको नहीं मिलती हैं लेकिन मि अलाजी की कृपा बन कर रहेगी साल 2024 में इसलिए आप लोगों को ज्यादा परेशानी साल 2024 में देखने को नहीं मिलेगा और मैंने यह भी देखा कि पिछले तीन साल कुछ नारमल आपके बितीत हुए मैंने जब जोतिव सास्त्र देखा तो मैंने देखा अन्य रासियों की त अन्य भीृतान बना रहे थे कुछ बड़ा करने के लिए सोच रहे थे उसी हिसाप से ये महत कर रहे थे कंपडेशनलेबल की तयारी तो कर रहे थे लेकिन सफलस्ता नहीं मिल पा रही थी उसका कारण क्या था उसका कारण यही था कि आपके ग्रहन चत्र आपको साथ नहीं दिया आपकी किस्मत आपको साथ नहीं दिया लेकिन मित्रो आने वाला जो साल दो हजार चोबिस में इसमें आपके ग्रहन चत्र आपकी किस्मत आपको साथ देने वाली है आपके घर की इस्थित भी सुधरने वाली है क्योंकि मित्रो जब भी रब देता है तो छपर फार के देता है और वही हुआ सिंघरास वाले ब्यक्तियों के साथ आप लोगों को थोड़ा सा साउधानी बरतना है जहांपर आप बिजनेस करना चाते है अगर आप लोग करना चाते है तो थोड़ा सा साउधानी या बरतना है जिस लाइन में आप बिजनेस करना चाते है जिस लाइन में आप पैसा लगाना चाते है उस लाइन पर सबसे पहले रिसर्च कर लेना सबसे पहले रिसर्च करके ही पैसा लगाना नहीं तो आपका पैसा डूब सकता है जो तिसास्त्र खुले सब्दों में कहता है साल 2024 में आप जिस लाइन में जाना चाते हैं जिस छेत्र में आप बिजनेस करना चाते हैं या पिर कुछ आप लोग जो बड़ा प्लान कर रहे हैं प्रोपर्टी डिलिंग का काम कर रहे हैं उसमें आप पैसा लगाना चाते हैं तो आप लोगों को पहले पैसा लगाना नहीं है पहले आपको रिसर्च कर लेना है अपने से बड़े एक्सपर्टों से सलाह ले लेना है कि इतना पैसा लगाएंगे तो इसके बाद profit कितना होगा अगर आप research करके कोई business करेंगे कोई काम करेंगे तो आपको lab होने के chance ज्यादा है इसलिए मित्रो आने वाले साल 2024 में आप अगर कोई काम करते हैं तो research करने की जरूरत है उसी के साथ कुछ जातक पढ़ाई करना चाहते हैं बड़ी label की और पढ़ाई कर लेना और उसमें देख लेना कि competition label कितना है और आप अगर उस चीज को कर पाएं तभी उसमें पैसा लगाना वरना आप लोग पैसा मत लगाना आप अपनी quality को देख लेना कि आप उस label में है या फिर नहीं अगर आप छोटे education से जो है पढ़े लिखे हैं आप highest में आप फ सोच समझ कर करेंगे तो आर्थिक इस्थित के साथ आप लोगों को भैंकर लाव भी इस साल मिलने वाला है आर्थिक इस्थित तो सही होगी ही लेकिन आप लोगों को थोड़ा research करके जाना है उसी के साथ आपके career में कुछ सफलता मिलने के chance है जो जातर पढ़ाई कर रहे थ साल दोजार चोबिस में नवकरी आप लोगों को private sector में मिले या फिर सरकारी सेक्टर में आपके ग्रहन चत्र डिसाइड करेंगे आपकी मेहनत डिसाइड करेंगी इसलिए आप अगर मेहनत करते हैं तो सफलता मिलना 1000% ताई हैं अगर मेहनत नहीं कर रहे हो तो सफलता नहीं मिल सकती कोई भी आपको सफलता नहीं दे सकता और नहीं दिला सकता है क्योंकि जो मेहनत करता है उसी को सफलता मिलती है मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है किसमत उनकी भी बदली जा सकती है जिनकी किसमत लिखी नहों अगर आप मेहनत करते हैं और आप लगन से काम क तो आपको सफलता एक ना एक दिन मिलेगी आवसे एक बार में नहीं मिलेगी तो दुबारा वसे मिलेगी आपकी किसमत भी आपके सामने गिड़गडा देगी अगर आपने महनत किया क्योंकि किसमत उनकी भी लिखी होती है जिनके हाथ नहीं होते हाथों की लकीरे आपकी किसम में भैंकर लाब होने के चांस हैं उसी के सांसां जो जातक भगवान सूरी को पुरसंद करने TB साल 2024 में उनको भैंकर लाब होकर रहेगा क्योंकि आपके रासी के मालिक जो है सूरी भगवान बन कर रहेंगे सूरी भगवान आपके घर के मालिक रहेंगे साल 2024 में ऐसे में सूरी भगवान को प्रसंद करना आप लोगों को बेहद लाब पूर हो सकता है उसी के साथ जो जातक अपने जीवन में महनत करते थे लेकिन सफलता नहीं मिल रहा था उनको लगता है कि हमारी किस्मत खराब है हमें सफलता नहीं मिल पाएगी तो उन लोगों को थोड़ा सा सौधानी बर्त लेना है और अपने बारे में सोच लेना है आपकी रासी सिंग है, बात समझिए, सिंग मतलब सेर होता है, कोई आम रासी के विक्ति आप नहीं है, तो आप जब सेर की रासी हैं, आप सेर हैं, आपके अंदर एक खुबी है, आप किसी के आगे जुकेंगे नहीं, किसी के अंडर में रहकर काम नहीं करेंगे, नौकरी जहा सपल्मर्नां बिजनेस करने के लिए सोचोगे तो आसानी कि आसानी से क्या सफलता मिल जाएगा नहीं मिलेगा और एक तरफ आपको सफल्ता नहीं मिलेगा आप मेहनत करेंगे फिर भी आप बहुत प्रैसान हो मिलेगी यह सी एक बार में नहीं मिल सकती लेकिन दुबारा जब प्रयास करेंगे तब तो मिलेगी दुबारा भी नहीं मिलेगी लेकिन तिबारा जब प्रयास करेंगे मिलेगी जरूर आपको एक बार में ही अपने करियर को पीछे छोड़ना नहीं है आप जिस लाइन में हैं उसमें मिहनत करते रहना सूरी भगवान आपके रच्छक हैं आपके घर के मालिक हैं इसलिए सफलता बहुत बढ़ी देंगे जब भी देंगे तो बहुत भयंकर सफलता देंगे उसलिए आप लोगों को बता देना चाहता हूं आप लोगों को सफलता आसानी से नहीं मिलेगी ह सिले सफलता थोड़ा लेटर में मिलेगी तो वित्र वीडियो को लाइक करके चैनल